Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग कुछ डिफरेंसेस देखेंगे कुछ इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के बीच। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि what are the differences between resistor, ये क्या है, एक resistor है, capacitor एंड inductor. आप लोग के सामने तीन पिक्चर दिया हुआ है, राइट। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये कुछ रेजिस्टर्स है, ठीक है, और ये डेफिनेटली capacitor, देखिए आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और ये क्या है, ये एक inductor, ठीक है। अभी मैं डिफरेंस समझाऊँगा कि इन तीनों में क्या डिफरेंस है, क्या सिमिलरिटीज है, ठीक है। नॉट ओनली डिफरेंस, यहाँ पे और देखिए मैं सिमिलरिटीज भी लिखता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये तीन इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स है, ठीक है। ये तीन क्या है, these three are electrical components, these are electrical components that are generally used in circuit, electrical circuit. Circuit में ये बहुत यूज होता है, सिर्फ यूज नहीं बहुत यूज होता है। अब देखो resistor क्या होता है। सी, uh, resistor का जो सिंबल होता है वो सबसे पहले हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं, हाँ, सिंबल से। Capacitor का सिंबल है कुछ इस तरीके से और inductor का सिंबल है कुछ इस तरीके से, ठीक है, ओके, दिख रहा है, हाँ राइट। तो रेजिस्टेंस, resistor क्या करता है, देखो तीनों का काम क्या है, सिमिलरिटीज क्या है, मैं वो सबसे पहले बताता हूँ, ठीक है। सिमिलरिटीज या फिर सिमिलरिटी क्या है कि all are, all acts as resistance, ठीक है, यानी कि सबको एक फंक्शन ये है कि इन सबको रेजिस्ट करने के लिए क्या रेजिस्ट करते हैं, करंट फ्लो, करंट फ्लो को रेजिस्ट करने के लिए यूज करते हैं, राइट। अब बताओगे कि रेजिस्टेंस तो है ही, तो capacitor का क्या ज़रूरत है और inductor का क्या ज़रूरत है। अब देखो रेजिस्टेंस क्या करता है, सॉरी resistor क्या करता है। Resistor देखो, अगर एक कंडक्टर है सपोज और उसके अक्रॉस में मैंने आ, ये लगा दिया, ठीक है, वी और ये की है। अब होगा क्या, ये इलेक्ट्रॉन्स को डायरेक्टली वो रेजिस्ट करेगा, जो इलेक्ट्रॉन फ्लो है उसको रेजिस्ट करेगा। एज ए रिजल्ट यहाँ पे क्या होगा, हीटिंग इफेक्ट आएगा। क्या आएगा, हीटिंग इफेक्ट।
हीटिंग इफेक्ट ये कौन करता है? ये करता है resistor, ठीक है। किसका काम है ये? Resistor का। जैसे कि बल्ब हो सकता है, हम लोग का जो बल्ब, फिलामेंट बल्ब, ठीक है, इसका एक एग्जांपल क्या है, फिलामेंट बल्ब, फिलामेंट बल्ब, ठीक है। देन हीटर, इलेक्ट्रिक हीटर, इन सब में क्या होता है, हीटिंग इफेक्ट यूज होता है। जो मटेरियल यूज करते हैं उसमें ज़्यादातर, ज़्यादा से ज़्यादा रेजिस्टेंस रहता है और हीट रेडिएट करते हैं, ठीक है, ओके। अब देखो capacitor क्या करता है, वो भी रेजिस्ट करता है, किसको? करंट फ्लो को। ये क्या करता है, वो भी रेजिस्ट करता है, रेजिस्ट करता है किसको? करंट फ्लो को। तो यहाँ पे जो रेजिस्ट करते हैं, यहाँ पे जैसे कि resistor का हो गया रेजिस्टेंस, है ना, रेजिस्टेंस जनरली बोलते हैं resistance, but in case of capacitor हम लोग इसको बोलेंगे रिएक्टेंस, ठीक है। जनरली कैपेसिटिव रिएक्टेंस होते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा हम लोग चेंज करके लिखते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस, ठीक है, जिसका जो सिंबल है वो है एक्स सी। इसका एक फॉर्मूला है X C equal to one by omega C, ठीक है। Symbol have their usual meaning. अभी मैं सिंबल पे नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ये class 12 के एसी चैप्टर्स में है। तो ये है रेजिस्टेंस। यहाँ पे एक आ, अच्छा बात क्या है, capacitor अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो इसके अक्रॉस में जो पावर डिसिपेट होता है, पावर डिसिपेशन, ठीक है, वो होता है कितना, जीरो, ठीक है, यानी कि वो ज़्यादातर हीट नहीं करता है और पावर डिसिपेशन जीरो करता है, इसलिए इसका बहुत यूटिलिटी और यूटिलिटी है इलेक्ट्रिकल सर्किट में। अब inductor क्या है, देखो inductor एक सिंपल कॉइलिंग है, ठीक है। ये क्या है, ये एक आ, हम लोग बोलते हैं ना कि सोलिनॉइड, जस्ट एक सोलिनॉइड है। ये सर्कुलर शेप में भी हो सकता है, देखो सर्कुलर शेप, और ये कुछ इस तरीके से रॉड के ऊपर लगा देंगे तो ये रिंग फॉर्म में भी हो सकता है। This is what ring formation, ring ring बन रहा है, रिंग फॉर्म में है, है ना। तो ये एक सोलिनॉइड है, जस्ट एक रॉड के ऊपर हम लोग कुछ वायरिंग कर देंगे तो ये एक सोलिनॉइड बन जाएगा। अब देखो होता क्या है, inductor जनरली क्या करता है, स्टोर करता है एनर्जी, स्टोर एनर्जी, ठीक है। बट देखो एक चीज मैंने मिस किया, ये capacitor भी एनर्जी स्टोर करता है, इट आल्सो स्टोर एनर्जी, ठीक है। बट होता क्या है, ये जो स्टोर एनर्जी स्टोर करता है ये इलेक्ट्रिक फील्ड फॉर्म में करता है capacitor है। ये एक प्लेट हो जाएगा, देखो एक प्लेट हो जाएगा पॉजिटिव, एक प्लेट हो जाएगा नेगेटिव। एज अ रिजल्ट इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करेगा। क्लियर है। वेयर एज ये जो <clears throat> सोलिनॉइड है, ये सोलिनॉइड में एनर्जी तो डेफिनेटली स्टोर होता है but in the form of magnetic field, ठीक है। यानी कि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। और इसका काम क्या है, ये भी सेम काम करता है, ये भी रेजिस्ट करता है, ठीक है, फ्लो ऑफ करंट को। किसको? फ्लो ऑफ करंट को। जो इसका जो रेजिस्टेंस होता है ना, उसको हम लोग बोलते हैं कैपेसिट, सॉरी कैपेसिटिव तो नहीं होगा, हो जाएगा इंडक्टिव, इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है, रिएक्टेंस हो जाएगा, जिसको हम लोग XL से लिखेंगे। एंड इसका जो फॉर्मूला होता है XL equal to omega L. Just मैं फॉर्मूला लिख के दे रहा हूँ, ठीक है। और इसमें भी पावर जो डिसिपेशन होता है, एवरेज पावर, वो होता है जीरो, यानी कि वो हीट ही नहीं होता है। आइडियल केस में वो हीट जनरेट नहीं करता, हीटिंग इफेक्ट इसका नहीं होता है, ठीक है, जस्ट लाइक capacitor, ओके। तो ये एक, अ, पॉजिटिव, अ, प्लस पॉइंट है, पॉजिटिव, अ, एडवांटेज है इन दोनों का ओवर क्या, रेजिस्टेंस, है ना। <clears throat> इतना समझ में आ गया होगा। और, अ, यहाँ पे देखो दोनों ही स्टोर करता है एनर्जी, ठीक है, याद रखना दोनों ही एनर्जी स्टोर करता है। एक करता है इलेक्ट्रिक फील्ड फॉर्म में और एक क्या करता है मैग्नेटिक फील्ड फॉर्म में। दोनों का, दोनों नहीं तीनों का काम है रेजिस्ट करना, ठीक है। बट एक में क्या होता है, हीटिंग इफेक्ट होता है रेजिस्टेंस में, वेरस इसमें हीटिंग इफेक्ट नहीं होता है, यानी कि power dissipation zero, zero power dissipation, देख रहे हो। तो ये है सिंपल सा कुछ, अ, differences between, uh, uh, resistors, capacitors and, uh, inductor. तो आई होप कि इस वीडियो के हेल्प से आप लोगों को ये सिंपल डिफरेंस, ओवरऑल जो डिफरेंस होता है और सिमिलरिटीज होता है इन electricalcomponents के बीच, अ, ये क्लियर हो गया होगा, क्योंकि ज़्यादातर, अ, स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट रहता है कि तीनों क्या काम में आते हैं इलेक्ट्रिकल सर्किट में, है ना। तो ये ऐसा, अ, सिंपल कुछ काम है, और भी बहुत सारी यूटिलिटी है capacitor का, inductor का, बट हम लोग उतना डिटेल्स में हम लोग नहीं जा रहे हैं। अ, class 12 के लेवल पे हम लोग यही समझ सकते हैं, ठीक है। तो चलो, ऑल द वेरी बेस्ट ये वीडियो समझने के लिए। Thank you very much and have a nice day.